सो hello दोस्तों, नमस्कार। देखिए Automobile मार्केट में अगर किसी भी टिक कर रहना ना किसी कंपनी को तो उसको सस्ती से सस्ती गाड़ियों में भी अच्छा खासा फीचर्स और लुक वगैरह प्रोवाइड करना चाहेगा। और मारुति सुजुकी ये चीज़ को अच्छे से समझ चुकी है, इसलिए ना इनकी जो 2024 डिजायर है फाइनली वो अब डीलरशिप में आने लग गई है। अब इसकी एक बहुत बड़ा रीजन है भाई साहब, देखिए महिंद्रा वगैरह सब पीछे हट जाती है और मारुति सुजुकी क्यों आगे बढ़ जाती है, क्योंकि इनके पास प्रोडक्शन ना लॉन्चिंग के पहले से स्टार्ट हो जाती है और लगभग पचास हजार एक लाख प्रोडक्शन यूनिट्स तो बन जाते हैं, उसके बाद गाड़ी को लॉन्च किया जाता है, क्योंकि इनको अच्छे से पता है कि इनकी गाड़ियां बिकेगी बहुत अच्छे से। तो 2024 डिजायर के बारे में आज हम बात करते हैं। यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख पा रहे होगे गाड़ी कुछ ऐसी लगने वाली है, मतलब टोटली डिफरेंट है। मुझे लगा था भाई स्विफ्ट जैसी देखने में लगेगी, पर नहीं, एक्सटीरियर वाइज पूरा डिफरेंट है। मतलब आप समझिए ना, सामने के बोनेट से लेके बम्पर वगैरह को चेंज किया गया है, बैक में चेंज किया गया है, बाकी जो स्ट्रक्चर है ना वो बहुत हद तक जो डिजायर आती थी वैसे ही टाइप में देखने को मिल रही है। पर फीचर्स वाइज भाई मारुति ने सबको पीछे छोड़ दिया सेगमेंट में। मैं पहली बार सनरूफ, क्रूज कंट्रोल और 360 डिग्री कैमरास वगैरह क्या कुछ नहीं आने वाले हैं इस गाड़ी में। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तब सारी चीजें आपको फीचर्स वगैरह पता चल जाएगी। खैर ये गाड़ी नवंबर इलेवेंथ को अनरिवल हो जाएगी ऑफिशियली। खैर हम बात करते हैं, अब देखिए आपके स्क्रीन में दो कलर शो हो रहे होंगे इस गाड़ी का, एक फ्रंट साइड से और एक बैक साइड से। अब इसी में से हम इसका सारा चीजें पता कर लेंगे क्या कुछ फीचर्स एक्सटीरियर में मिल जाते हैं। अब गाड़ी को अगर आप फ्रंट से देखिएगा ना तो पूरा हद तक होंडा की अमेज वाली फील दे देगी, एकदम सेम लगती है भरपाई सा। बहुत सारे फीचर्स हैं इस गाड़ी में। सामने यहाँ नोटिस कर पा रहे हो क्रोम की एक लाइनिंग दी जाती है जो कि सही है, और जो लाइट्स वगैरह ना टोटली डिफरेंट है, पूरी व्हाइट लाइट देखने को मिलेगी और उसी के नीचे यहाँ पे इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट है। व्हाइट लाइट मतलब एलईडी में सारी चीजें देखने को मिल जाती है और छोटा सा फॉग लैम्प दिया जाता है इस गाड़ी में, जो कि सही चीज है, कहीं ना कहीं बढ़िया लगता है। और शार्प वगैरह का डिजाइन दिया गया बोनेट में। यहाँ पे कुछ हद तक अगर आप सुजुकी के नीचे नोटिस कर पा रहे होगे ना तो एक कैमरा की प्लेसमेंट है। अब फ्रंट कैमरा की प्लेसमेंट है, इसका मतलब जरूर इस गाड़ी में टॉप एंड वेरिएंट में 360 डिग्री कैमरास आने वाले हैं। और ना अब हालांकि बेस वेरिएंट से ये सब चीजें नहीं स्टार्ट होगी, पर बेस वेरिएंट से सिक्स एयरबैग स्टैंडर्ड देखने को मिल जाते हैं, ईबीडी, एबीएस वगैरह सब कुछ चीजें देखने को मिल जाती है। नीचे इस गाड़ी की जो ग्राउंड क्लियरेंस है ना सिमिलर है एज यूजुअल जो 2023 डिजायर और अभी तक चलते आ रही है वही डिजायर सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट सीडान है ना, तो 3995 mm की लेंथ देखने को मिल जाती है और 1735 mm की विड्थ देखने को मिल जाएगी। हाइट 1515 mm की देखने को मिल जाती है, जो कि पुराने डिजायर में भी आती थी और अभी जो डिजायर आने वाली है वो डिजायर में भी देखने को मिल जाएगी। लगभग इस गाड़ी की व्हील बेस 2450 mm की है और वही व्हील बेस आपको 2024 में भी देखने को मिल जाएगा जो अभी आने वाली है। एक चीज तो कंफर्म है, एक्सटीरियर चेंजेस हो या इंटीरियर चेंजेस हो, पर इंजन चेंज नहीं है। जो आपको स्विफ्ट में इंजन दिया जाता है ना 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर जेड सीरीज का इंजन, वही डिजायर 2024 में भी देखने को मिलेगी। पेट्रोल और सिर्फ सीएनजी में गाड़ी आ जाएगी, ऑटोमेटिक मैनुअल ट्रांसमिशन दोनों मिलेगा। 80 बीएचपी और 112 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क पेट्रोल में और 70 बीएचपी और 102 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क आपको सीएनजी में प्रोवाइड कर देगी। 20 से लेके 25 तक में तो आराम से ये गाड़ी माइलेज क्लेम करेगी, ये तो पक्की बात है। इसकी जो साइड प्रोफाइल है ना, साइड प्रोफाइल में बहुत हद तक जो अलॉय व्हील्स का डिजाइन है वो चेंज है। मतलब जो अभी अब जो आपकी डिजायर आ रही थी वो स्विफ्ट से बहुत ज्यादा मेल जोल खाती थी, पर ये वाली डिजायर स्विफ्ट से बहुत हट के रहेगी, क्योंकि अलॉय व्हील्स है ना वो आपको डायमंड कट तो देखने को मिल रहे हैं। अभी तक में जो डिजायर आ रही थी उसमें 185 बाई 65 आर 15 इंचेस के डायमंड कट अलॉय व्हील्स देखने को मिलते थे टॉप एंड वेरिएंट में। सेम यही चीज आपको टॉप एंड वेरिएंट में भी देखने को मिलेगा। हो सकता है एक इंची 16 इंचेस कर दिया जाए, लेकिन डायमंड कट अलॉय व्हील्स की जो ये साइज है वो अलग कर दिया जाता है। बाकी टायर प्रोफाइल साइज सेम रहने को मिल जाएगा यहाँ पे। और जो साइड प्रोफाइल आप देख पा रहे हो बहुत हद तक आपको सेम डिजायर वाली ही फील दिलाएगी। यहाँ पे ओआरवीएम्स वगैरह में भी आपको turning indicators, auto foldable ORVMs, plus नीचे यहाँ पे कैमरा देख पा रहे होगे यार, नीचे हल्का कैमरा का प्लेसमेंट दिया गया, तो 360 डिग्री कैमरास देने, देखने को मिल जाते हैं। अब इस गाड़ी में ब्लाइंड स्पॉट डिटेक्टर नहीं आता था, पर वो भी देखने को मिल जाएगा टॉप एंड वेरिएंट वगैरह में। और सेगमेंट में पहली बार ऊपर आप नोटिस कर पा रहे होगे सनरूफ दिया जाता है, भले ही छोटी सनरूफ है, पर भाई साहब मारुति सुजुकी ने फाइनली अपने डिजायर 2024 में सनरूफ को दे दिया, जो कि बहुत अच्छी चीज है। अब ये चीज तो पता चली जाती है कि सुजुकी का लोगो और डिजायर की बैजिंग, मतलब ये गाड़ी पक्की डिजायर है। यहाँ पे आपको ना पूरे एलईडी में टेल लैंप्स दिए जाते हैं, जो कि सही है। बैक में भी अभी नई वाली जो स्विफ्ट है उसमें भी आपको यही सेम चीज दिया जाता है, विजिबल है ये चीज, मतलब अंदर के टेल लैंप्स को आप देख सकते हैं एलईडी में जो आपको टेल लैंप्स दिए जाते हैं। बाकी इंडिकेटर, पार्किंग लाइट्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। नीचे यहाँ पे पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। और ना यहाँ पे आप देख पा रहे होगे ऊपर में शार्क फिन एंटीना इस गाड़ी में दिया जाता है, जो कि सही चीज है भाई, बहुत बढ़िया। और बहुत हद तक अब इस गाड़ी के हम इंटीरियर के बैक में देखते हैं तो दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट तो पक्की बात है। अब गाड़ी पूरे बेज और ब्लैक इंटीरियर में आती है। अब हालांकि बूट स्पेस 378 लीटर्स की देखने को मिलती थी डिजायर में, वही डिजायर में ये वाले डिजायर में भी 378 लीटर्स का बूट स्पेस ऑफर कर दे ये गाड़ी। खैर यहाँ से अब मैं फिर से आपको फ्रंट में लेके चलता हूँ। देख पा रहे हो जो सीट्स वगैरह है ना वो बहुत हद तक अर्टिगा में जो सीट्स यूज की जाती है, एक्सएल सिक्स में जो सीट यूज की जाती है, या फिर आप कंसीडर कर लीजिए ना बलेनो वगैरह में जो मेरे यहाँ पे जिसमें जो सीट वगैरह लगी है, एक मतलब सिमिलर है, सेम नहीं है। इसकी जो भाई कुशनिंग वगैरह है बहुत अच्छी होगी। फैब्रिक में सीट्स दिए जाते हैं, लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलेगा और इंटीरियर बहुत हद तक स्विफ्ट जैसा मिलने को मिल जाएगा, क्योंकि एक फुटेज और आप देख पा रहे होगे सेम इंटीरियर आपको स्विफ्ट जैसा जो अभी 2024 आ रही है वही देखने को मिलेगी। यहाँ पे क्या होगा ना, स्टीयरिंग व्हील पे क्रूज कंट्रोल हो जाएगा, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स हो जाएंगे और स्टीयरिंग व्हील बहुत हद तक ना प्रीमियम वाले लुक को प्रोवाइड करेगी। सेवन इंचेस का infotainment screen, Apple CarPlay, Android Auto और बहुत सारे ऐप्स वगैरह को सपोर्ट करेगी। एमोलेड स्क्रीन आती है, बहुत अच्छी क्वालिटी की रहती है मेरे भाई। दो ट्विटर्स और चार स्पीकर्स गाड़ी में देखने को मिल जाएंगे। बैक में आपको एसी वगैरह के वेंट्स दिए जाएंगे, आर्मरेस्ट दिया जाएगा। बाकी बेज और ब्लैक में इंटीरियर बहुत प्रीमियम वाला लुक दिलाएगा। यहाँ पे आपको ऊपर में सनरूफ वगैरह के बटन्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि सही चीज़ है। और ये जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो बहुत हद तक सिमिलर होगा स्विफ्ट से, पर सेम नहीं होगा। तो ये सब चीज़ें गाड़ी में आ जाएगी, क्योंकि मैं देख पा रहा हूँ भाई एक्सटीरियर और इंटीरियर से। आप अगर एक्सटीरियर भी देख रहे हैं ना तो इंटीरियर भी आपको हल्का हल्का देखने को मिल जाएगा। ऑटो रेन सेंसिंग वाइपर्स भी आने वाले हैं इस गाड़ी में। तो खैर ये सब चीजें आ रही है। प्रोडक्शन पहले से स्टार्ट हो गई, डीलरशिप में आना भी स्टार्ट हो गई, बस अब लॉन्च होगी और तुरंत से आपको गाड़ी देखने को मिल जाएगी। अब बस भाई देखना ये है कि ये गाड़ी कितने दामों में मिलती है, क्योंकि अब की जो डिजायर आ रही है अभी तक में वो साढ़े छह लाख से स्टार्ट होकर साढ़े नौ लाख रुपए तक आ रही है, जो कि सब टफ कॉम्पिटिटर्स ऑरा वगैरह अमेज वगैरह में देखने को मिल जाती है। पर अब मे भी हो सकता है सात लाख से स्टार्ट हो और दस लाख के बीच में खत्म हो जाए। डायरेक्ट आई प्लस वगैरह, वी एक्स आई ऑप्शनल वगैरह भी इसमें आप देखने को मिल जाएगा इस गाड़ी में। और यार सही बताऊं ना तो बहुत अच्छे लुक्स में गाड़ी प्रोवाइड की गई है। मतलब अब वाली लुक और ये वाली लुक जो रहेगी ना वो आसमान ज़मीन का फर्क रहेगा, क्योंकि ये वाली लुक लोग बहुत ज़्यादा प्रेफर करेंगे। हाँ कई हद तक थोड़ा नाराज होंगे इस गाड़ी के इंजन्स वगैरह में, लेकिन यार फीचर्स वाइज लुक वाइज कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया मारुति सुजुकी ने अपने डिज़ायर में। इनकी जो यार टफ कॉम्पिटिटर रहेगी ये ऑरा रहेगी और होंडा की अमेज रहेगी, और बहुत हद तक ये होंडा की अमेज जैसे मिल रही है।